दोस्तों, आज मोदी जी एक एक वोट के मोहताज हो गए, इसीलिए उन्हें फिर से जनता को बेवकूफ बनाने के लिए जुमले फेंकने पड़ रहे हैं और गोदी एंकरों का सहारा भी लेना पड़ रहा है फिर से, जहां बैठकर वो फिर से झूठ बोल रहे हैं। आज 2024 जीतने के लिए खून के आंसू रो रहे हैं मोदी जी। आज का ये वीडियो आखिर तक देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि मोदी जी कितने पानी में इस वक्त खड़े हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देशनीति पर।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे अपील करूंगी कि देशनीति चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ वीडियो देखने के बाद आप में से बहुत लोग हैं जो वीडियो को लाइक करना, रिपोर्ट को लाइक करना भूल जाते हैं, तो सब्सक्राइब बटन को क्लिक करना अगर आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं, और साथ ही साथ लाइक को भी जरूर क्लिक करें। मोदी जी एक तरफ 400 पार का नारा दे रहे हैं, एक तरफ उन्हें घुटने टेक कर वोट मांगनी पड़ रही है। दोस्तों, 2019 चुनाव का वो सारा खेल तो आपको याद ही होगा। बड़े-बड़े पत्रकार पत्रकारिता की धज्जियां उड़ा करके मोदी जी से 5 साल के कामकाज के हिसाब मांगने की बजाय आप बटुआ साथ में रखते हैं कि नहीं, आप थकते नहीं हैं, आप कौन सा टॉनिक पीते हैं, इन सवालों में आपको उलझा दिया था।
जानना चाहता हूँ, देश भी जानना चाहेगा, आप अपनी जेब में पर्स रखते हैं क्या? हम्म? पर्स रखते हैं क्या? बटुआ?
भी इंसान हैं, आप भी इंसान हैं, मेरी भी दो आंखें हैं, आपकी भी दो आंखें हैं। मैं भी कई बार ऐसा होता है थक जाती हूँ और मैं ये कहती हूँ कि बहुत थकान होगी, अभी नहीं होगा। सच बताइए, why don't you get tired? आप थकते क्यों नहीं हैं?
चुप, बिल्कुल चुप। Modi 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 Modi.
याद होगा आपको, है ना? उसके बाद 5 साल मोदी जी ने एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करी। अब इसी महीने में दोस्तों 2024 का लोकसभा चुनाव शुरू हो जाएगा और उससे पहले फिर एक बार वो खेल शुरू हो गया है, खेला खेला जा रहा है। लेकिन इस बार ये खेला दक्षिण भारत में खेला जा रहा है। नरेंद्र मोदी ने तमिलनाडु की एक न्यूज चैनल थांथी टीवी को इंटरव्यू दिया। साहब ने बिल्कुल तमिल की तरह सफेद धोती, सफेद शर्ट पहनकर नजर आए, लेकिन सवाल जवाब में वही घिसी-पिटी मोदी जी की जिंदगी की किस्से और कहानियां सुनाई दी। तमिल और तमिलनाडु के साथ मोदी जी का 50 साल का नाता है। किस प्रकार से उन्होंने इस रिश्ते को निभाया, वही चीज जो है एक घंटे के इंटरव्यू में बताया गया, दिखाया गया। एंकर और एंकर ने मोदी जी को तमिल कपड़ों में देखकर हाय मोदी मैं मर जावा, ये हालत हो गई थी उनके। जाहिर सी बात है तमिलनाडु की जनता को साधने की कोशिश हो रही है और उनके साथ एक बॉन्ड बनाने की, क्रिएट करने की कोशिश मोदी जी कर रहे हैं। लेकिन टीवी पर तमिलनाडु के साथ मेरा 50 साल का नाता कह देने से आप उनके साथ जुड़ नहीं सकते। उस चीज के लिए आपको काम करनी पड़ती है, आपकी पार्टी को तमिलनाडु में काम करने की जरूरत थी। दोस्तों, इस मैप को गौर से देखिए, पूरा का पूरा दक्षिण भारत, चाहे तेलंगाना हो, आंध्र प्रदेश हो, तमिलनाडु हो, केरला हो, कर्नाटक हो, बुरी तरह से भाजपा यहां पर हारती हुई नजर आ रही है। एबीपी सी वोटर के मुताबिक इन सभी राज्य में रीजनल पार्टीज और विपक्ष क्लीन स्वीप करेगा। और अगर तमिलनाडु की बात की जाए तो मोदी जी वहां खाता तक नहीं खोल पाएंगे। सी वोटर सर्वे के मुताबिक बीजेपी उनचालीस के उनचालीस सीटों पर हारेगी, लेकिन यूपी की 80 सीटें, बिहार की 40 सीटें और महाराष्ट्र के 48 में भाजपा की जो हाल है ना, उसे देखते हुए अब मोदी जी को दक्षिण भारत को साधने की जरूरत पड़ रही है। वैसे तो राम मंदिर में राम जी की मूर्ति का जिस दिन अनावरण हुआ था उसी दिन पता चल गया था कि मोदी जी दक्षिण भारत को साधने की कोशिश कर रहे हैं। राम जी की मूर्ति को उत्तर भारत की मॉडल स्ट्रक्चर में नहीं बनाया गया था, बल्कि दक्षिण भारत में जिस तरह की मूर्तियां बनाई जाती है उस तरह की मॉडल स्ट्रक्चर दी गई थी। अब आप इंटरव्यू के जरिए मोदी जी तमिलनाडु की उनचालीस सीटों के लिए आम जनता को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मोदी जी को भी पता है कि 400 पार का नारा देना और हकीकत में 400 पार करना दोनों में अंतर है। और इंटरनल सर्वे से लेकर के गोदी मीडिया की सर्वे में भी दक्षिण भारत का एक भी राज्य मोदी को मैच खेलने का जगह नहीं दे रहा है। लेकिन मोदी जी यही नहीं रुके, मोदी जी एक नया जुमला शुरू कर दिए हैं कि ईडी ने जो पैसा जब्त किए हैं, जब्त किया जा रहा है, अब वो जो है गरीबों में बांटा जाएगा, गरीबों में लौटाया जाएगा।
तो मोदी आपके पैसे वापस दिलवाने के लिए जी जान से लड़ने वाला है।
और मोदी जी ताल ठोक कर कह रहे हैं इस पर जनता को कि आप यकीन मानिए, मैं एक एक रुपए आपके खाते में डालूंगा जो ईडी ने इन लोगों से जब्त किया है।
ये ईडी ईडी करते हैं, लेकिन ईडी ने जो लोगों की संपत्ति अटैच की है, जिन्होंने बेईमानी का पैसा इकट्ठा किया है, जो नोटें हाथ लगी है, बड़े बड़े घरों में से नोटों के ढेर मिले हैं, आपने टीवी पर सबने देखा है। अब मैं सोच रहा हूं कि जिनका पैसा गया है और जिसका सबूत है कि ये पैसा इसने इसको दिया, तो ये जो संपत्ति जब्त की है ना, उसमें से मैं इन सबको पैसा वापस करने वाला हूं। और एक दिन ऐसा आएगा ये लोग ईडी का जय जयकार करने लग जाएंगे लोग।
मोदी जी हर एक मंच से ये दावा ठोक रहे हैं, ताल ठोक रहे हैं कि जो पैसा ईडी ने जब्त किया है भ्रष्टाचारियों से, वो दिनदारों में लौटा दूंगा मैं। मोदी जी, फिर आप बताइए ना, छगन भुजबल, अजित पवार, शुभेंदु अधिकारी, अशोक चौहान जैसे तमाम नेताओं ने अपने नेताओं को आपने जो सहारा दिया, जिन पर ईडी की केस रजिस्टर्ड है, जो मनी लॉन्ड्रिंग के केस में आरोपी हैं, आपकी पार्टी में शामिल हो जाने के चलते उन्हें छूट दी जा रही है, उन पैसों का आप किन किन लोगों में बांटेंगे, या वो आप में या आपकी पार्टी में बंट गया है?
दोस्तों, वादा करके वादा ना निभा पाना अलग बात है, और अगर शुरू से ही साहब को पता है कि ये तो चुनावी जुमला में फेंक रहा हूं, मुझे इसे निभाना नहीं है, बोलने में थोड़ी पैसा लगता है, तो फिर क्या कहा जा सकता है। तो मोदी जी से ये सवाल भी जरूर पूछना, अगर आपके इलाके में मोदी जी आते हैं, या आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं, ट्वीट के जरिए भी पूछ सकते हैं कि मोदी जी, ईडी ने जो हाल फिलहाल में विपक्षी नेताओं से या विपक्षी नेताओं के घर से जो पैसे कैश बरामद किए हैं, जो नोटों की गड्डी उन्हें मिली है, वो गरीबों में बांटने की बात मोदी जी कर रहे हैं। तो मोदी जी को यह भी बताने की जरूरत है, जो काला धन, जो ब्लैक मनी के बारे में मोदी जी का बयान था कि 15-15 लाख रुपए हर किसी के खाते में जाएगा, वो 15 लाख आज कहाँ है, कहाँ गया वो 15 लाख? क्या आपके खाते में वो पैसा आया है?
पंद्रह लाख रुपए अकाउंट में क्यों नहीं आ रहे?
देखिए, ये जुमला है, किसी के अकाउंट में पंद्रह लाख रुपया कभी नहीं जाता।
अगर वो पैसा नहीं आया तो ईडी अब जो जब्त कर रही है वो पैसा हमारे खाते में कैसे आ सकता है? गरीबों में कैसे मोदी जी बांट सकते हैं? कहां गया वो सालाना 2 करोड़ नौकरी का वादा? क्या मोदी जी वाकई कोई वादे को सीरियसली लेते हैं या उन्हें पता है तो होता ही है, जैसे अमित शाह ने अपने बयान में कहा था कि ये तो चुनावी जुमला है, इसमें कौन भरोसा करता है। अगर जनता इस पर भरोसा करके चुनाव जिताती है बीजेपी को तो वो जनता की बेवकूफी है। ये सवाल आज हमारी तरह अगर हर एक पत्रकार पूछने लगे ना कि 15 लाख कहाँ गए, 2 करोड़ नौकरियां कहाँ गई, तो इंटरव्यू छोड़कर मोदी जी भाग जाएंगे। इसीलिए दोस्तों ऐसे सवालों की जरूरत है जो सत्ता को हिलाने की क्षमता रखता है। देशनीति इसी तरह से सत्ता से सवाल पूछता रहेगा, आप तक सच्ची खबरें पहुंचाता रहेगा और ऐसी तमाम खबरों का विश्लेषण कर आप तक पहुंचाएगा भी। बस हमें आपके सहयोगिता की, आपके सपोर्ट की जरूरत है। उससे हमारी मनोबल जो है ना वो और मजबूत होता है। हम चाहते हैं कि आप देशनीति के साथ जुड़िए, हमारे फेसबुक पेज, हमारे Twitter अकाउंट और साथ ही साथ चैनल को, देशनीति यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हुए जाइएगा, ये आपसे अनुरोध है। और साथ ही साथ हो सके, अगर हो सके तो थैंक्स ऑप्शन के जरिए आप देशनीति की आर्थिक तौर पर मदद भी कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।